महें स्लामुदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहा टाइम्स मुम्रा के दाधी कालूरी में आज सुबा एक महिला की डेथ बॉडी मिलने से हड़कम बच गया बताए जा रहा है कि ये महिला करीब 10 सालों से अकेले अपने घर में रहती थी मुम्रा के दाधी कालूरी विग् पचास साल बताई जा रही है वैसे इस महिला की मौत करीब 2-3 दिन पहले हो चुकी थी मगर किसी को इसकी मौत की जानकारी नहीं मिल पाई आज सुबा मिरित्तक महिला के पडोस में एक ब्यक्ति गैस बाटले की डिलिवरी करने आया और उसने बदबू महसूस की और लोगो का शक इस महिला के घर पर गया अस्थानिय लोगों ने बताया कि घर के दर्वाजे में कड़ी नहीं लगी थी दर्वाजा खोला गया तो अंदर कमल अप्पा की लास बेट पर पड़ी थी जिसके बाद इसकी जानकारी मुम्रा पुलिस को दी गई और मुम्रा पुलिस ने इसकी जानकारी टीमसी के डॉक्टरों को दी महिला को कोविट सेस्पेक्ट बताया जा रहा है हो सकता है कि इस महिला की मौत कुरोना से हुई हो बहरहाल मुरित्तक के परिजनों को भी सूचना दे दी गई थी वो भी मौके पर पहुँच गए थे लगभग दो से तीन दिन भी घर के अंदर इस महिला की मौत हो गए थी और काफी बोडी फूल गए थी यानि कि शव की स्थिती ठीक नहीं थी बहरहाल मनपा के डॉक्टर और कर्मचारियों ने शव को घर से निकाल कर अंबुलेंस द्वारा कलवा के छत्रपती शिवा जी अस्पताल पहुंचाया ग को लाइक करें